हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं आपकी डॉक्टर ज्योति। आप लोगों के साथ भी ऐसा ज़रूर हुआ होगा कि कभी ना कभी दो दांतों के बीच में खाना फंसा हुआ होगा। तो अगर आपके साथ ऐसा कभी हुआ है तो ये वीडियो आपके लिए है। आज मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि कौन कौन से ऐसे कारण होते हैं जिसकी वजह से दो दांतों के बीच में खाना फंस जाता है, और अगर खाना फंस जाए तो हमें क्या नहीं करना चाहिए और क्या चीज़ है जो हमें करना चाहिए, इसके कौन कौन से treatment होते हैं। तो आज इस वीडियो में हम लोग यही बात करेंगे। तो आपको इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, ये वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले कौन कौन से ऐसे रीजन होते हैं जिनकी वजह से दो दांतों के बीच में खाना फंसता है। तो सबसे पहला एकदम कॉमन सा रीजन है कि दो दांतों के बीच में अगर कोई कैरीज हो गया है उसकी वजह से दांतों के बीच में खाना फंसता है। ऐसा जो कैरीज होता है वो हमें ऊपर से दिखाई नहीं देता है, जब उसका रेडियोग्राफिकली टेस्ट होता है तब पता चलता है कि ये कैरीज जो है वो अगल बगल के दांतों के बीच में हो रहा है। सेकेंड जो है कि अगर किसी को पायरिया हो गया है, it means कि अगर उसके मसूड़े कमज़ोर हो गए हैं, ब्लीडिंग होती रहती है, मसूड़े अपने जगह से शिफ्ट होने लगे हैं नीचे की तरफ, तो दो दांतों के बीच में जो ट्रायंगुलर सा स्पेस बनता है उसी स्पेस में अक्सर खाना फंसने लगता है। या फिर अगर दांत बहुत ज़्यादा मूवमेंट करते हैं, मतलब दांतों में मोबिलिटी आ गई है, दांत हिलने लगे हैं, तो भी दांतों के बीच में खाना फंसने लगता है। थर्ड रीज़न ये होता है कि अगर आपने कभी अपने दांतों को निकलवाया है और फिर वहाँ पे आपने दांत नहीं लगवाया है, तो इस वजह से भी ऊपर के अगर दांत है तो वो नीचे की तरफ शिफ्ट होने लगे, और नीचे अगल बगल के अगर दांत हैं, नीचे के दांत हैं, तो वो दांत जो है वो बेंड होने लगते हैं जिधर स्पेस मिलता है। इस वजह से भी दांतों की अलाइनमेंट ख़राब हो जाती है और वहाँ बीच में खाना फंसने लगते हैं। फोर्थ रीज़न ये होता है कि अगर आपने कभी अपने दांत जो है वो निकलवाए हैं और उस जगह पे कैपिंग करवाया है और कैपिंग जो है उसके ऊपर में स्पेस बनने लगा है, मतलब वहाँ की हड्डी जो है वो गलने लगी है और बीच में स्पेस बनने लगा है, तो इस वजह से भी जो खाना है वो वहाँ पे बीच में फंसने लगता है। और इसके एक और वजह ये होता है बोन शिफ्टिंग का कि अगर किसी को शुगर की प्रॉब्लम होती है या मतलब वो डायबिटिक होते हैं तो भी उनके मसूड़े में और हड्डियों में थोड़ी प्रॉब्लम आने लगती है। या फिर किसी को ऑस्टियोपोरोसिस का प्रॉब्लम होता है या अर्थराइटिस का प्रॉब्लम होता है तो भी ये प्रॉब्लम होने लगती है कि उनके हड्डी जो है वो शिफ्ट होने लगते हैं।
इसके अलावा एक और रीज़न ये होता है कि अगर आपने कभी treatment कराया है, रूट कैनाल treatment कराया है और उसके बाद कैपिंग कराई है, कि कैपिंग का प्रॉपर अगर आपने केयर नहीं किया, अच्छे से फ्लॉशिंग नहीं की, अच्छे से ब्रशिंग नहीं की, तो भी दो danto ke bich में खाना जो है वो फंसने लगता है। एक लास्ट ये हो सकता है कि दांत निकल रहे हैं और पूरे अच्छी तरीके से निकलने नहीं पाए हैं, जिसको कि हम लोग पेरिकोरोनाइटिस का केस बोलते हैं। तो उस कंडीशन में भी दो दांतों के बीच में या फिर दांत या और मसूड़े के बीच में खाना जो है वो फंसने लगता है और मुंह से स्मेल भी आना स्टार्ट हो जाती है। और अगर किसी को हैबिट है, कोई बहुत ज़्यादा टोबैको च्यूइंग करते हैं, मतलब गुटखा बहुत ज़्यादा लेते हैं, तो भी उनके दांत जो है वो घिसने लगते हैं। किसी भी तरह से घिस सकते हैं, मिजियली भी घिस सकते हैं, ऊपर के ऑक्लूजल जो ऊपर का जो सरफेस होता है वो भी घिस सकता है और उसकी वजह से भी दांतों के बीच में खाना फंसने लगता है। तो ये तो बहुत सारे रीज़न होते हैं जिनकी वजह से दांतों में खाना फंसता है। और सबसे ज़्यादा कॉमन चीज़ अब मैं आपको पहले ये बताने वाली हूँ कि जब अगर खाना फंसने लगे तो कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो नहीं करनी चाहिए, क्योंकि हम लोग वही करते हैं जो हमें नहीं करना होता है। जब तक दांत में से अगर खाना नहीं निकलता है तो आसपास में चाहे वो सेफ्टी पिन हो या कोई भी हार्ड इंस्ट्रूमेंट हो, कोई भी वायर हो, टूथपिक हो या फिर मैजिक स्टिक हो, मतलब माचिस की तिल्ली हो अगर वहाँ पे, तो उसको ले करके हम लोग उसको क्लीन करने की कोशिश करने लगते हैं। कभी कभी तो ऐसा होता भी है कि जब हम लोग अपना प्रयास करते हैं अपने जीभ से हटाने का या फिर टूथपिक का यूज़ करके या सेफ्टी पिन का यूज़ करते तो खाना निकल भी जाता है, पर ऐसा करना सही नहीं है। उससे मसूड़े जो हैं वो डैमेज हो जाते हैं और उसकी रिकवरी में बहुत टाइम लग जाता है और फिर वहाँ पे फूड पार्टिकल्स इकट्ठा होने लगेंगे और ज़्यादा क्वांटिटी में, फिर कैलकुलस और प्लाक बनेगा और फिर कैरीज लग जाएंगे और दांत जो है वो ख़राब हो सकते हैं। तो ये चीज़ें हैं जो हमें बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। अब मैं आपको ये बताती हूँ कि अगर दो दांतों के बीच में खाना फंसने लगता है तो आपको क्या करना चाहिए। आप अगर घर पे हैं, डेंटिस्ट से कंसल्ट नहीं कर सकते हैं तो आप फ्लॉशिंग यूज़ कर सकते हैं। तो थ्रेड की तरह होता है, अपने दांतों के बीच से उसको लगा करके और उसको निकालेंगे। फ्लॉस कई तरह के होते हैं, थ्रेड की तरह होते हैं, बने बनाए फ्लॉस आते हैं, उसका यूज़ कर सकते हैं। या ये नहीं कर सकते हैं तो आप वाटर फ्लॉस यूज़ कर सकते हैं, जो कि आजकल ऑनलाइन मार्केटिंग में बहुत इजीली अवेलेबल होता है, वो आप यूज़ कर सकते हैं। आप इंटरडेंटल ब्रशेज़ यूज़ कर सकते हैं। अगर हाइजीन को आप अच्छे से मेंटेन करिए, गर्म पानी नमक से कुल्ला रखिए, ऐसे भी सुबह शाम दोनों टाइम आप ब्रश करिए 2 मिनट तक, तो आपके दांतों के बीच का जो प्रॉब्लम है खाना फंसने का वो बिल्कुल कम हो जाता है। इनके treatment पे अगर हम आते हैं तो इनमें जो रीज़न होते हैं, अगर हम रीज़न को हटा देते हैं तो वही इसका treatment होता है। जैसे कि अगर आपको कैरीज लगा है तो आप अपने डेंटिस्ट के पास जाइए, आपके डेंटिस्ट या तो उसमें फिलिंग कर देंगे, अगर डीप कैरीज है तो रूट कैनाल treatment से उसे ठीक कर देंगे। अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं और कैपिंग आपकी प्रॉपर फिट नहीं हुई है तो उसकी अच्छे से फिटिंग कर देंगे। अगर कैपिंग और दांतों के बीच में अगर खाना फंस रहा है तो उसमें भी आपकी फिलिंग की जा सकती है या कैपिंग को चेंज किया जा सकता है। अगर आप जिंजीवाइटिस के पेशेंट हैं, मतलब मसूड़े से खून आता है या फिर आपके दांतों में मूवमेंट है, तो आपके डेंटिस्ट उसका भी treatment कर देंगे। और अगर आपको हैबिट है, आप टोबैको च्यूइंग वगैरह करते हैं, गुटखा खाते हैं, तो इसको बताने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है कि ये हार्मफुल है, आप इसे बंद कर देंगे तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। समय समय पर आपको अगर दांतों में कोई प्रॉब्लम नहीं भी होता है तो आपको हर 6 महीने पे डेंटल विजिट ज़रूर करना चाहिए, जिससे कि आपको दांतों में फर्दर कोई प्रॉब्लम ना हो। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हुआ होगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल से हमेशा जुड़े रहिएगा। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपके साथ शेयर करती रहूँगी। और आपके मन में इससे जुड़ा हुआ कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, अपने दांतों का ख्याल रखिएगा। Take care, bye bye.